अबिको जैबसे के प्रभु आप सबीको बहुत आशिसते जैसे कि आपने पढ़ा है कि खाना बनाते और खाते समय कभी कुटकुड़ाना नहीं चाहिए ऐसा क्यों है अगर कुटकुड़ा गए तो क्या होगा अगर नहीं कुट्कुड़ाए तो क्या होगा सबसे पहली बात ये है अगर कोई भी व्यक्ति कुड़कुडाता है तो कुड़कुडाना ये फर्मेशों को नहीं बाता है कुड़कुडाना एक दूस्ट आत्मा का काम है कुड़कुडाने के कारण है ना बहुत उने बहुत कुछ हो दिया अगर हम पढ़ें पुरान नियम में तो कुड़कुड़ाने के कारण इसराइलियों का 40 दिन का सफर 40 साल का हो गया उनको सब कुस्तों मिला लेकिन कुड़कुड़ाने के कारण उनके प्राण नाश हो गए और एक के अंदर से कुड़कुड़ान दूसरों में गई, दूसरों से तीसरों में गई इसी प्रकार से कुड़कुड़ान वाली दूस्टाथम होती, जो ट्रांस्फर होती है मालो, अब कोई बैन है, अब उस बैन के हजबेंटने इसको बहुतसमार आया यह बहुत गाली गलोचन गाली करोचना कि किसी सदस्य सताया है गाली कलोज के बुरा भला का है लेकिन वो भेन ऐसी नहीं है लेकिन फिर भी अगर वो इन बातों को लेकर कुड़कुड़ा गई या कुछ भी उस भेन के साथ ऐसा हुआ कि शायर जो होना नहीं चाहिए था या उसकी गलती थी या नहीं थी लेकिन फिर भी वो कुड़कुड़ा गई मालनों किसी भी कारण से कोई भेहन या भाई कुड़कुड़ा गई है मालनों कोई भेहन लेते हैं कोई भी भेहन जो खाना वा ना जानती है वो कुड़कुड़ा गई, किसी भी तरीखे जो जला गई, किसी की प्रती उसके मन में कड़वाहट या क्रोध, या गुस्सा आ गया, या गाली गलोज आ गया, या कड़वाहट आगी भर गई, कि इसको माफी नहीं करूँगा, ऐसा है, ये वैसा है, अरे जायस को तो निकाल मैरी तो ये कुड़कुड़ा हाट है, जो विरोध को उत्पन करती है, अगर इसी कुड़कुड़ा हाट के साथ कोई बहन खाना बना रही है, तो वो कुड़कुड़ा हाट वाली गंदी आत्मा उस खाने के अंदर मेक्स होती है, समधना, अगर आप शांती के साथ खाना ब बातों को प्रकट करेंगे तो इक अभिष्यक जो जो शैतानी अभिष्यक है वो उत्पन होता है यूद्ध जैसा तो बूले का वैसा होगा अगर आप यह सब चीजे पूर्खणाने वाली बाते बोल बोल कर खाना बना रहे हो कुणकुणार अपने मन में भर कर खाना बना रह तो प्लीज बिना कुटकुडाई खाना बनाए अगर कोई बात घर में हो भी गई है तो मेन मलाब कर ले पहले शांती रहे या माफ कर दे तुरण चैसा सामने माफ नहीं कर रहे कोई बाते लेकिन आप माफी मांग लो माफी मांग कर आगे बढ़ जाओ अगर आप खाना बन और प्रभू, आप मुझे शमा करो, मेरे मंन की मेरे शम्तों की देख, मेरे विचारों व्योवारों की नवारा जो पाप किये गये प्रभू, आप खाना बनाओते तेरी शांती है जो मेरे विरोन में ते वो फेवर में हो जाए प्रभू जब मैं खाना बनाओते तेरी शांती तेरा प्यार तेरा अनद तेरी चंगाई तेरा छुटकार इस खाने में आये ता कि जब कोई भी इस खाने को खाया अगर कोई गुस्सा भी था मु प्रातना करके जब उस खाने को बनाओंगे देखना जो काम आपके शम्द नहीं कर सके थे आप सिर्फ प्रातना कर रहे हैं, कोई मनुशे किसी को खुद नहीं बदल सकता अगर आप किसी को मूँ से बदलना चाहोगे ना बोल बोल के तो इसके कारण जगड़े रगड़े उत्पन होते हैं लिखा है, जब माते ज़्यादा होते हैं, महाँ पराद भी ज़्यादा होते हैं इसी प्रकारा कर रहे हैं, हम सिर्फ प्रातना करोगे, प्रातना करके खाना बनाओगे प्रातना करके ब्लेस करोगे, खाना बनाते बनाते इसको प्रातना से शुद करो ब्लेस करो, उसमें प्रभो की शान्ती मागो, प्रभो का मेलमलाप मागो, प्रभो का आनन्द मागो, प्रभो का अभिशेक मागो, प्रभो की चंगाई मागो, प्रभो का छोटकारा मागो, प्रभो की धया मागो, प्रभो का अनुगरह मागो, प्रभो की शान्ती और प्रेम क बरपूरी मागो ताकि toplum गि भी व्यक्ति जो दुस्ट आत्मë से बरावा था ये कोई बहुं ऐसा व्यक्ति था जो जलन गुस्ट अ भी मरीजि भर बरावा था जब्वो इस आपके प्रातना कि एक लिए खाने को खाए तो उसके अंदर से व cette तो श्तातमा निकल जा और वो शांती से बर जाए, प्रेम से बर जाए, अगर वो विमारे तो वो चंगा हो जाए, अगर वो प्रोध में है, تو उस को शांती मिले, और वो मिलमलाब करे, यह थरीके हैं, यह सचाई है, आप करके देखो, एक बार नहीं, दो बार नहीं, कुड़ा के गुस्सा हो रहा है तो वो चीज कई वर खराब भी हो जाती है गुस्से गुस्से में कई वर उनके नमक नहीं होता है कुछ कमिया हो जाती है या कई वर हम खुद नहीं खाते है कई वर ऐसे कुड़कुडा हाट से भर जाते है या तो खाना जल जाता है या कुछ हो जाता है ये सच्चा है भाने बन जाते है चैतान को मौखा मिल जाता है ये सच है किसी को शायद इस बात में भरोसा हो या ना हो लेकिन मैं इन बातों को जानता हूँ ये हकीकत है जब आप शांती के साथ किसी चीज को बनाओं गया किसी को लाकर दोगे किसी को खिलाओं गया किसी को परोश के दोगे प्रेम शांतिया आराम के साथ प्रार्तना करके प्रभु की भरपूरी प्रभु की आशिश नमरता दीन ता प्यार प्रेम में बिला आनंद को मांग कर उस खाने पीने के प्रभू के महिवा प्रकट होगे लेकिन जो कोई कुड़कुड़ा हाट से ऐसे वैसे खाना बनाता है तो कुड़कुड़ा हाट है ना इनसान की हड्डियों में समझ आती है देल बनकर मेरे भाई और मैंनों प्रभू नहीं चाहता है ये धर्द पीड़ा को उत्पन करती है कुड़कुड़ा हाट एक दुस्ट आत्मा है जैसे ये शो ने कहा था अपने चेलो को तुम्हें शान्ती मिले तो इस चेलो के अंदर शान्ती आ गई थी और सी समय वो शान्त हो गए वो चुप हो गए वो खुश होए लेकिन इसी प्रकार से मेरे भाई और मैंनों ये के बारे में है जीव के वश्में जीवन और मृत्यों दोनों है जो इसे काम मिलाना जाता वो इसका फल्बोगेगा अगर आप अपनी जुबान को शान्ती प्यार प्रे मेरम लाप को लेकर जब आप खाना बनाओगे और उस खाने के ओपर आप हाथ रखके दुआ करोगे य आपको और आणत मिलेगा आपको खुद शान्ती मिलेगी प्रेम मिलेगा जो विरोध में थे वो फेवर में आएंगे वो खुद बढ़ाई करेंगे प्रभु की महीमा करेंगे लेकिन आप गुश्चे कुड़कुड़ाट के साथ बनाओंगे तो लिखा जीव के वश्में जीवन और मृत्य दोनेगे आप विरोध की चुगलिनन्दा की बातों को करके आप बोल कर या खाना बका रहे हो तो वो चीज़ वापिस पलड़कर मिल सकती है आपको आपकी जिंदगी में लेकिन अगर आप अच्छा करके बनारे हो तो वो चीज़ आपको पलड़कर मिले मैं इसलिए इसलिए जितना उसरी अच्छा वह प्रातना करके खाना बनाओ प्रातना करो प्रातना तैयर उसके उपर प्रातन करो हाथ बढ़ाओ अपने, दूर से हाथ बढ़ाओ, यह नहीं कि हाथ अपने जला लो, ध्याद से, हाथ बढ़ाओ, और दुआ करो, प्रभू तेरी शान दिया, जैसे में कुछ कमी पेशी भी थी नहीं, तो प्रभू कमी दूर हो, जब कोई खाए, तो खाने में टेस्ट आए, क प्रभू का नुग रहा है, बहुत बाहर हो है मेरे साथ, लेकिन जब यह चीज़े मेरे जिन्दिकी में नहीं थी ना, तो मैं बहुत बढ़कता था, बहुत गुस्सा करता था, अपना अनुभा पता है मैं आपको, लेकिन जब आज कर ये बार खाने में नमग भी नहीं होत बीज बहुते रहना है, वल प्रभू अपने समय पर प्रकट करेगा, अलेलुया, और चीज़ बहुत महत्पूर है, आप लोगों को बतानी है, जैसे कभी आप खाना परोश रहे हो, या बना रहे हो, बनाते समय, परोश समय, खिलाते पिलाते समय, अगर हम दे रहे हो, रहे हो, तरी शांती, तेरा प्यार, तेरी चंगाई इस खाने में आजाए, ये शुत तरी नाम से इस प्रातना को मंते है, अमेन, बस इतना खेदो, ये भी बहुत है, ये निकी किसी अन्या जाती के सामने, दूसरों के सामने हम जोड़-जोड से प्रातना ही कर रहे है, या जादा दिखा रहे है, शौफ कर रहे है, इस चीज के करण में शेतान को अफसर ना मिले, कोई ये ना सोचे कि कोई जढ़भू को इतन्तर मंतर कर रहे है, हलां कि हम ऐसे करना ही रहे हम दो सर्फ प्रातना कर रहे है, लेकिन दूसरे लोग गलत सोचते हैं, दूसरों की सोच मुझे कोई नुकसान ऑनु जो मैं खी ओर कोई-कोई मुझे रुटान करता कि ऐसे अपरपना करके भा खौभी शेकों धने-वाइद करके दैनेद